मध्य प्रदेश में सीधी भर्ती को लेकर अब सरकार की मुश्किलें बढ़ने वाली है। मध्य प्रदेश कर्मचारी मंच ने शासकीय विभागों में सीधी भर्ती को लेकर High Court में याचिका दी है। High Court ने जनवरी में सुनवाई का निर्देश भी जारी कर दिया। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष अशोक पांडे ने बताया कि चुनावी साल को देखते हुए सरकार ने हाल ही में एक लाख पदों पर सीधी भर्ती की अधिसूचना जारी की है, जो सुप्रीम कोर्ट समेत अन्य न्यायालयीन फैसलों के विपरीत है। सीधी भर्ती के मामले पर कोर्ट ने साफ कहा कि रिक्त पदों को भरने के लिए पहले उन कर्मचारियों को मौका दिया जाए जिनकी सेवा दस साल से अधिक हो गई है। कर्मचारी मंच का दावा है कि भर्ती के मामले पर सरकार ने कोर्ट में झूठ बोला था कि प्रदेश में रिक्त पद नहीं है, लेकिन अब विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सरकार ने एक लाख पदों की सीधी भर्ती के लिए अधिसूचना जारी कर न्यायालयीन आदेशों की अवहेलना की है।
जबकि सुप्रीम कोर्ट के स्पष्ट आदेश है, उमा देवी कर्नाटक सरकार और भी कई फैसलों में स्पष्ट निर्देश दिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने कि शासकीय विभागों में दस साल की सेवा कर चुके हैं स्थायी कर्मी या दैनिक वेतन भोगी या नॉन रेगुलर कैडर के संवर्ग के कर्मचारी हैं, पहले रिक्त पदों पर उनको नियमित किया जाए, उसके बाद जो शेष पद बचते हैं तब सीधी भर्ती की प्रक्रिया सरकार करे।
न तो ये कोर्टों के आदेश के मानती है, न केंद्र सरकार के मानती है, न सुप्रीम कोर्ट के आदेशों को मानती है। कुल मिलाकर यहाँ जो मध्य प्रदेश में शिवराज जी की सरकार चल रही है, ये केवल लो, लोगों के अधिकारों का दोहन कर रही है और लोगों को बेरोजगारी और महंगाई में पूरी तरह से डुबो कर रख दिया। कानून व्यवस्था ध्वस्त है।